Hello friends, welcome to Curious Center. दोस्तों, यह ग्रामीण विकास एवं समाज की तीसरी एपिसोड है। इसके पहले दो एपिसोड डाली जा चुकी है यूट्यूब पर। अगर आप उसको भी देखना चाहते हैं और इसके बाद के भी वीडियो को देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में प्लेलिस्ट दिया हुआ है, वहां पर जाकर आप सारे वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों, ग्रामीण विकास एवं समाज एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है जो कि यूपी lekhpal में आता है और आप इसमें अगर अच्छा स्कोर करते हैं तो निश्चित ही आप सिलेक्शन पा जाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल Curious Center को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव और इम्पोर्टेंट वीडियो आपको मिलता रहे। चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सा भूमि सुधार भारत में सबसे पहले प्रारंभ किया गया? तो दोस्तों, इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी, जमींदारी उन्मूलन का कार्य भारत में सबसे पहले किया गया था। तो इसका right answer option number C है। आइए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 62, निम्नलिखित में से कौन सी लंबाई के मापन हेतु प्रयुक्त नहीं की जाती? तो दोस्तों, इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन ए, जरीब और करम पोल, ये तीनों का उपयोग लंबाई मापन में किया जाता है, लेकिन रूट का प्रयोग नहीं किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 63, भूमि सुधारों से संबंधित विषयों का उल्लेख भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची में की किस सूची में है? दोस्तों, भारत की जो सातवीं अनुसूची में है उसमें तीन प्रकार की सूचियां बनाई गई हैं। पहला केंद्र सरकार की है, दूसरा है दोस्तों राज्य सरकार की, और तीसरा जो सूची है वह है समवर्ती सूची, यानी दोनों लोगों का मिला जुला। तो दोस्तों, पहला तो इम्पोर्टेंट यही हो गया कि पूछा जा सकता कि संविधान की सातवीं सूची किससे रिलेटेड है, तो आप कह दीजिएगा उसमें विषयों सूचियों का बंटवारा है। तो दोस्तों, ये जो है यहाँ पर पूछा गया है भूमि सुधार, तो भूमि सुधार दोस्तों ये राज्य सूची का विषय है। तो right answer option number A है। क्वेश्चन नंबर 64, निम्नलिखित में से कौन सा चकबंदी का उद्देश्य नहीं है? तो दोस्तों, इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि यहाँ पर पहला जो दिया हुआ है कृषकों के अलग-अलग भूमि को एक स्थान पर एकत्रित करना, ये दोस्तों इसीलिए किया जाता है चकबंदी, तो ये तो उसका उद्देश्य है ही। उप विभाजन रोकना यानी बंटने से रोकना, ये भी उसका उद्देश्य है। अपखंडन रोकना ये भी है, लेकिन ये नहीं है दोस्तों, कारपोरेट को बढ़ावा नहीं देता है। क्वेश्चन नंबर 65, निम्नलिखित में से किस चेन की लंबाई 66 फीट होती है? तो दोस्तों, इसका जो राइट आंसर है वह है गंटर चेन, इसकी लंबाई 66 फीट होती है।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स, निम्नलिखित में से कौन से संविधान संशोधन से भारत में भूमि सुधारों का मार्ग प्रशस्त हुआ? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए, संविधान का पहला संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन में जो हुआ था उसी से भारत में भूमि सुधारों का मार्ग प्रशस्त हुआ। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन, निम्नलिखित में से कौन सा भूमि सुधार है? तो दोस्तों यहाँ पर दो तो दिए हुए हैं, ये दोनों हैं, इसके अलावा जो है यहाँ पर ऑप्शन दिए हुए हैं, दो यहाँ पर दिए हुए हैं। भूजोतों का अधिकतम सीमा निर्धारण करना, भूमिहीन कृषकों को कृषि योग्य भूमि का वितरण, चकबंदी। तो दोस्तों जितने भी ऑप्शन दिए हुए हैं सभी भूमि सुधार से संबंधित है। तो इसका right answer option number D है, उपयुक्त सभी सही हैं। एक बिस्वा किसके बराबर होता है? तो दोस्तों एक बिस्वा बीस बिस्वांशी के बराबर होता है। तो इसका right answer option number A है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन, पटल सर्वेक्षण को सर्वाधिक प्रभावित करता है प्लेन टेबल का। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वह है ए, दिक स्थापन। दोस्तों यहाँ पर जो क्वेश्चन कराए जा रहे हैं ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आए हुए हैं और यह वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप इनको दो तीन बार ज़रूर देखिएगा और हो सके तो नोट डाउन करिएगा, क्योंकि ये रिपीटेड क्वेश्चन है। लेखपाल के एग्जाम में ग्रामीण विकास से संबंधित जो क्वेश्चन है वही यहाँ पर दिए जा रहे हैं। दिक स्थापन की कौन सी विधि शुद्ध और बाहरी प्रभावों से मुक्त विधि है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वह है ए, पश्चावलोकन विधि। दोस्तों ये लेखपाल से संबंधित जो टॉपिक होते हैं, मापन भूमि मापन प्रणाली, उससे संबंधित जो टर्म है वहाँ से क्वेश्चन ये पूछे जा रहे हैं। थोड़ा सा हार्ड आपको पढ़ने में लगेंगे, लेकिन आप इसको याद जरूर करिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा भूमि सुधार से संबंधित है? तो दोस्तों भूदान आंदोलन विनोबा भावे के द्वारा चलाया गया था, ये तो इससे संबंधित है। चिपको आंदोलन दोस्तों ये वन सर्वेक्षण के लिए, वन संरक्षण के लिए चलाया गया था, जो कि उत्तराखंड में चलाया गया था, तो ये तो नहीं है। और यहाँ पर ऑप्शन देखिए, ये भी दोनों, ये भी, ये भी गलत, ये भी गलत। इसका right answer option number A है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू, निम्नलिखित में से कौन सी योजना सबसे बाद में प्रारंभ की गई? तो दोस्तों सांसद आदर्श ग्राम योजना सबसे बाद में प्रारंभ की गई। भूदान आंदोलन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो दोस्तों यहाँ पर पूछा जा रहा है कौन सा कथन असत्य है, तो पहले पढ़ लेते हैं हम लोग। यह एक सरकारी आंदोलन था जिसमें सरकार ने बड़े बड़े किसानों से उनके द्वारा खेती न की जा रही भूमि को अधिग्रहित करके उसे भूमिहीनों में वितरित कर दिया। तो दोस्तों ये तो असत्य है ही।
क्योंकि भूदान आंदोलन दोस्तों वह आंदोलन था, आपको बता दूं भूदान आंदोलन जो था वो विनोबा भावे के द्वारा प्रारंभ किया गया था और इसमें विनोबा भावे ने बड़े-बड़े ज़मींदारों के पास जाकर उनको कुछ अच्छी बातें बताकर उनसे ये कहा गया कि आप लोग अपनी भूमि को दान करिए, जिससे गरीबों का कल्याण हो सके और उस भूमि को गरीबों में वितरित किया जा सके, यानी जिन लोगों के पास भूमि नहीं है उनके पास भूमि को वितरित किया जा सके। तो यहाँ पर आप देखेंगे, और यह आंदोलन उन्नीस सौ इक्यावन में प्रारंभ हुआ था तेलंगाना से पोचमल्ली। दोस्तों ये भी आपको एक क्वेश्चन और पता चल गया, विनोबा भावे यहीं से अपना आंदोलन सर्वप्रथम शुरू किए थे। और यहाँ पर दिया है विनोबा भावे, ये भी सत्य है। स्वेच्छा से देखिए यहाँ पर दिया है, यह आंदोलन था जिसमें लोगों ने स्वेच्छा से अपनी भूमि भूमिहीनों को दान कर दी थी। तो, तो ये तीनों सही है, लेकिन एक गलत है दोस्तों। यहाँ पर पूछा भी है कौन सा सत्य है, तो इसका right answer option number A ही है। एयर मापन की एक इकाई है, इसे किसके मापन हेतु प्रयुक्त किया जाता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी, क्षेत्रफल के मापन में प्रयोग किया जाता है। आप लोग सुने होंगे एयर, हेक्टेयर, तो ये सब जो होता है क्षेत्रफल नापा जाता है भूमि का। निम्नलिखित में से कौन सा एकड़ के बराबर है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है ए है। आइए देखते हैं आगे। सॉरी दोस्तों यहाँ पर डी दिया हुआ है, हम लोग ऑप्शन देखे नहीं ध्यान से। देखिए यहाँ पे दोस्तों ये सब बराबर हैं, वर्ग गज यहाँ पर वर्ग गज दिया हुआ है, ये भी सत्य है। अब वर्ग गज को जब आप हेक्टेयर में बदलेंगे तो इतना आएगा, और बीसवा में बदलेंगे तो सौ बीसवा, ये भी सही है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हुआ है ऑप्शन नंबर डी। किस व्यवस्था में भूमि पर ग्राम समुदाय का संयुक्त स्वामित्व होता था? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, मालवाड़ी व्यवस्था में ग्राम समुदाय का संयुक्त स्वामित्व होता था किसी भूमि पर। क्वेश्चन नंबर 77, दाएँ विचलन कोण से सीधे चढ़ा जा सकता है उपकरण को सेट करके। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पिछले स्टेशन या शून्य पर। दोस्तों ये भूमापन प्रणाली है, ये आपको ट्रेनिंग के वक्त बताई जाती है लेखपाल के, लेकिन इससे भी एक दो क्वेश्चन कभी-कभी पूछ लिए जाते हैं, तो जो रिपीटेड क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वहाँ पर लिया गया है। आइए अब देखते हैं 78 क्वेश्चन जो है, ग्रामीण अवस्थापना विकास कोष का वित्तीयन किया जा रहा है। तो दोस्तों नाबार्ड द्वारा ग्रामीण अवस्थापना विकास कोष को यानी वित्तीयन किया जा रहा है, मतलब उसको फंड प्रोवाइड किया जा रहा है, फाइनेंशियल हेल्प किया जा रहा है, वो नाबार्ड के द्वारा किया जा रहा है।
क्वेश्चन नंबर 79, ग्रामीण क्षेत्रों में कमजोर वर्गों विशेषकर महिलाओं और बच्चों की स्वास्थ्य सेवाओं की पहुंच सुनिश्चित करने की पहली कड़ी है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो है ऑप्शन नंबर सी, आशा। आप सभी लोग के गाँव में एक आशा होंगी जो खासकर टीका लगवाने का काम करती हैं और जो महिलाएं गर्भवती होती हैं उनका देखभाल या उनके बारे में जांच पड़ताल करने आशा जी आती रहती हैं गांव में। तो प्रारंभिक पूछा है तो प्रारंभिक यही आशा है। अब क्वेश्चन नंबर 80 देखिए, आशा निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो दोस्तों यह जो है सामाजिक स्वास्थ्य कार्यकर्ता से संबंधित है, लेकिन ये सरकार के द्वारा अपॉइंटमेंट की गई रहती हैं। अगम्य बिंदुओं में प्लेन टेबल पर प्लाट करने के लिए किया जाता है। तो दोस्तों प्रच्छेदन का प्रयोग किया जाता है। लेवल यंत्र से स्टाफ पठनांक पढ़ना चाहिए। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो है ए, ऊपर से नीचे की ओर लेवल यंत्र से स्टाफ पठनांक को पढ़ना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 83, पंजाब, हिमाचल प्रदेश तथा हरियाणा में निम्नलिखित में से किस इकाई का प्रयोग भू क्षेत्रफल के मापने हेतु किया जाता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो है ऑप्शन नंबर डी, मुरब्बा। मुरब्बा यहाँ यूपी में तो खाने वाला होता है, लेकिन दोस्तों पंजाब, हिमाचल प्रदेश और हरियाणा में एक इकाई है जिसका उपयोग खेतों की भूमियों नापने में प्रयोग किया जाता है। और यहाँ पर आप लोग जानते हैं बीघा है, एकड़ है, बिस्वा है, इस तरह से भूमि मापन इकाई का प्रयोग किया जाता है। तो हर राज्य में आप सभी लोग जानते हैं भारत में हर राज्य का अलग-अलग सिस्टम होता है। क्वेश्चन नंबर 84, निम्नलिखित में से कौन सी भूमि भू क्षेत्रफल मापन की इकाई नहीं है? तो दोस्तों करम जो है यह भू क्षेत्रफल मापन की इकाई नहीं है, जबकि एकड़ आप सभी लोग जानते हैं। अंकनम ये भी है, इसका प्रयोग ज़्यादातर नहीं होता है। कैनाल का भी है, तो तीनों है, लेकिन यहाँ कैरम नहीं है। तो right answer option number A है। एक शाहजहानी जरीब की लंबाई कितनी होती है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो है ऑप्शन नंबर सी, 165 फुट। ये दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको मैं 3 स्टार दे रहा हूँ, मतलब ये है कि ये आप ज़रूर याद करिएगा, ये क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है। एक सहाना शाहजहानी जरीब की लंबाई 165 फुट होती है। एक गंटारी जरीब की लंबाई कितनी होती है? दोस्तों यहाँ पर दो ऑप्शन दिए हुए हैं, 165 और 148, और दो ऑप्शन यहाँ पर दिए हुए हैं 132 और एक सौ बानवे, और 132 जो है राइट आंसर है। इसका जो 132 यहाँ पे देखिए दिया हुआ है राइट आंसर 132 फुट। और क्वेश्चन एक बार फिर से देख लीजिए, एक गंटारी जरीब, गंटारी जरीब की बात 132 फीट लंबाई है, याद कर लीजिए ये भी। अब आइए देखते हैं आगे का क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर 87, लंबाई मापने की परंपरागत इकाई है। तो दोस्तों मील में भी नापा जाता है लंबाई, फरलांग में भी, गज में भी। तो right answer option number D सभी में। Question number 88, crop agriculture produce loan scheme प्रारंभ की गई है। तो दोस्तों ये कारपोरेशन बैंक के द्वारा crop agriculture produce loan scheme प्रारंभ की गई है। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि एपीएल का फुल फॉर्म क्या होता है करंट अफेयर के तौर पर। तो आप बताइएगा कि crop agriculture produce loan scheme, यहाँ पर एपीएल दिया है लेकिन ये मत सोचिएगा कि क्रॉप कहाँ गया। यहाँ पर सी लगा सकते हैं, सी से भी हो सकता है, सी ए पी एल का फुल फॉर्म या ए पी एल जो भी हो आप यहाँ पे देख लीजिए। और ये कारपोरेशन बैंक के द्वारा प्रारंभ किया गया। 89 क्वेश्चन, वास्तविक याम्योत्तर तथा चुंबकीय याम्योत्तर के बीच क्षैतिज कोण कहलाता है। तो दोस्तों जो क्षैतिज कोण होता है वह चुंबकीय मान कहलाता है। आपसे पूछा जा सकता है, एक तरह से और पूछा जा सकता है कि चुंबकीय मान क्या कहलाता है, और ऑप्शन में दे देगा वास्तविक याम्योत्तर और चुंबकीय याम्योत्तर के बीच की दूरी। तो राइट आंसर ये हो जाएगा। क्वेश्चन घुमा के भी पूछ सकता है, आप इसको कंसेप्ट को याद करिए। क्वेश्चन नंबर 90 और आज का इस एपिसोड का ये तीसरा एपिसोड है, लास्ट क्वेश्चन है। जब सुई उत्तर दिशा को इंगित करे तो प्रिज्म के अंतर्गत पठन होना चाहिए। तो दोस्तों शून्य। जब उत्तर की जब सुई उत्तर दिशा को इंगित करे तो प्रिज्म के अंतर्गत पठन होता हो जाना चाहिए शून्य जीरो। यानी देख दोस्तों जब ये प्रिज्म मतलब ये जब रहता है, यहाँ पर कंपास मान लीजिए है, और सुई हमेशा 90 डिग्री की तरफ आपको पता है घूमती है, और आपको उत्तर की तरफ उत्तर ऊपर ही होता है, आपको पता है ये नॉर्थ है, ये साउथ है, और ये ईस्ट और ये वेस्ट। तो सुई भी इधर ही है, सुई तो हमेशा नॉर्थ की तरफ ही जाती है, उत्तर की तरफ, और उत्तर की तरफ ही इंगित भी करना है, तो दोनों ओवरलैप कर जाएंगे और दोनों के बीच की डिग्री क्या हो जाएगी, शून्य हो जाएगी। तो right answer option number A है। तो दोस्तों यहाँ पर 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर के ग्रामीण विकास एवं ग्राम समाज से संबंधित लेखपाल के एग्जाम में जो आए हुए हैं वही क्वेश्चन है, और यहाँ पर रिपीटेड क्वेश्चन का चांस है। तो यहाँ पर लगभग 350 क्वेश्चन करवाए जाएंगे। आप हर एपिसोड को दो बार तीन बार देखिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल Curious Center को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और वीडियो आपको कैसा लग रहा है आप हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और अपने दोस्तों को भी शेयर करिए। नमस्कार, जय हिंद।